Everyone, welcome back to my channel Beauty Zone. जैसे ही समर स्टार्ट होती हैं, धूप की गर्मी, धूप हमारे स्किन के ऊपर बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्ट करती है और सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है हमारी टैनिंग, हमारी जो स्किन का कलर है वो चेंज हो जाता है। तो उसको क्या कहते हैं कि वो हमारी स्किन जो है वो टैन हो गई है। तो हमारी स्किन को टैनिंग से रिमूव करने के लिए जो हमारी किचन में ही प्रोडक्ट्स जो हमारे अवेलेबल हैं, आज मैं उन्हीं के साथ आपको प्रॉपर facial करके दिखाऊंगी कि हमारी जो स्किन का जो कलर है वो बिल्कुल ही आपको दो गुना फ़ायदा आपको वो facial जो है वो देगा। आपको कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं, कोई ऐसा प्रोडक्ट नहीं जो आपके घर में अवेलेबल ना। ये जो facial है ये है Curd facial. तो हम करेंगे Curd facial, कर्ड के साथ हम कैसे कैसे अपना facial करेंगे वो ही मैं आपके साथ आज शेयर करूंगी। यही चारों स्टेप्स हम कर्ड के साथ कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स ऐड करके हम उसको यूज़ करेंगे और लास्ट में पैक में वो कौन सी ऐसी जादुई चीज़ है जिसको हम ऐड करके अपने फेस पे और ज़्यादा ग्लो लाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे और अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और फ्रेंड्स एंड फैमिलीज में शेयर कीजिएगा। Thank you.
Facial में जो आपका फर्स्ट स्टेप आएगा वो आएगा क्लिनजिंग। तो हम सिर्फ दही के साथ क्लिनजिंग करेंगे। वन स्पून, एक स्पून दही लेके हमने कर्ड को लेके हमने उसको अपने फेस पे अच्छी तरह से लगा के तो अपने फेस की क्लिनजिंग करनी है। जो दही है वो हमारे जो टैनिंग है उसको रिमूव करता है। इसमें लैक्टिक एसिड होता है जो हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा मतलब कि टैनिंग से रिमूव करता है, टैनिंग से छुटकारा देता है और ये हमारी जो स्किन में ड्राइनेस है उसको भी ये कम करता है और हमारी स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है। ये देखिए, अब आपने उसके बाद मैंने स्क्रबिंग बनाया है। अब आपने स्क्रब करना है। स्क्रब के लिए एक स्पून दही और एक चम्मच चावल का आटा। आपने चावल का आटे से इसको अपने फेस के ऊपर स्क्रबिंग करनी है और चावल का आटा जो है वो आपके दाग धब्बे ख़त्म करने में, हमारी जो डेड स्किन है उसमें रिमूव करने में ये हेल्प करता है। दा चावल का आटा जो है वो एक एंटीऑक्सीडेंट होता है, ठीक है। ये आपके वाइट हेड्स, ब्लैक हेड्स सबको रिमूव करने में ये हेल्प करता है और skin whitening में भी ये बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो चावल का आटा हमने इसमें एक स्पून लेके हमने अपने सर्कुलर मोशन में हमने प्रॉपरली स्क्रबिंग करनी है। अपने फेस पे भी, अपने नेक पे भी, हर जगह पे हमने इसको प्रॉपरली अप्लाई करना है और मसाज करते हुए एक दो मिनट हमने फिर इसको अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। पर आपने अच्छी तरह से पहले स्क्रबिंग की प्रॉपर इसको सर्कुलर मोशन में मूव करके अब आपने इसको वॉश कर लेना है। अब उसके बाद हम बनाएंगे जो हमने मतलब दही के साथ हमने अपना क्रीम बना, मतलब मसाज के लिए मसाज करनी है। अब मसाज क्रीम बनानी है।
तो मसाज के लिए हम लेंगे एक स्पून दही और विटामिन ई कैप्सूल। अगर आपको विटामिन ई सूट नहीं करता तो आप कोकोनट ऑयल भी ले सकते हैं। तो उससे आपने अच्छी तरह से मसाज करनी है, क्योंकि ये थोड़ा लिक्विड ही फॉर्म में होगा। तो आपने ऑयल और दही दोनों को मिक्स करके आपने अच्छी तरह से मसाज करनी है और सर्कुलर मोशन में अपने आइज़ के नीचे प्रॉपर अपने फोरहेड पे आपने प्रॉपरली आपने मसाज करनी है। ठीक है, पहले आपने इसको अच्छी तरह से अप्लाई करना है मिक्स करके, फिर उसके बाद आपने इसको अपनी मसाज करनी है और मसाज में भी आपने दो तीन मिनट्स आपने इसको ज़रूर देने हैं। ये देखिए आइज़ के नीचे अपने फेस पे अपने फेशियल बोन्स हैं उनको टाइट करना है, अपने आ, मतलब कि नेक पे आपने हर जगह पे मसाज आपने प्रॉपरली करनी है। उसके बाद टर्न आती है आपके फेस पैक की। अब हम बनाएंगे फेस पैक, जिसमें हम लेंगे एक स्पून बेसन और आधा चम्मच, आधे चम्मच के करीब मैंने ली है मसूर की दाल। अगर नहीं है मसूर की दाल तो कोई बात नहीं, आप मसूर की दाल भी ऐड मत कीजिए, कोई ज़रूरी नहीं है। और एक स्पून लिया है हमने दही। अब हम मिलाएंगे इसमें एक चुटकी जो जादुई चीज़ है जिससे हमारी रंगत में और ज़्यादा निखार आएगा, वो है ये है फिटकरी का जो मैंने पाउडर बनाया है। कैसे बनाया है वो मैं आपके साथ अभी शेयर करती हूँ, आप देखिए।
पहले आपने इसको, मैंने इसको पहले अच्छी तरह से आ, मतलब कि कूट लिया, मतलब क्रश कर लेना है आपने, क्योंकि अगर हम इसको डायरेक्ट मिक्सी में डालेंगे तो मिक्सी हमारी ख़राब हो जाएगी। तो आपने इसको मिक्सी में नहीं, पहले आपने इसको अच्छी तरह से क्रश कर लेना है। ये देखिए मैंने प्रॉपर अच्छी तरह से क्रश कर लिया है। क्रश करने के बाद फिर मैंने उसको मिक्सी में डाल के, मिक्सी में मैंने उसको अच्छी तरह से ग्राइंड किया है। ग्राइंड करने के बाद मैंने इसको अच्छी तरह से छाना है। छानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम इसको आ, मतलब कि छान ग्राइंड करने के बाद अगर हम इसको एज इट इज़ यूज़ करेंगे तो इसमें जो छोटे छोटे जो ग्रेन्यूल्स होते हैं उससे हमारी जो स्किन है वो उस पर रैशेज हो सकते हैं, हमारी जो स्किन है वो ख़राब हो सकती है। इसलिए उसको छानना बहुत ज़रूरी है और बिल्कुल ऐसा पाउडर बना लेना है छान के, तो आपका ये पाउडर बिल्कुल रेडी हो जाएगा। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता और ये क्रश भी बहुत इजीली हो जाती है।
अब ये फिटकरी ऐड करके अब मैंने इसमें प्रॉपर एक पेस्ट बना लिया है। अब ये आपका पेस्ट जो है रेडी हो चुका है। अब आपने इसको एज अ पैक अपने फेस के ऊपर अप्लाई करना है, क्योंकि जो फिटकरी है वो आपकी जो फाइन लाइंस हैं, जो रिंकल्स हैं, उनके ऊपर ये वर्क करती है। फिटकरी के ऊपर मैंने फुल एक वीडियो बनाई है जो आपकी कैसे आपके लिए यूज़फुल है, मैं उसका लिंक भी आपको ऊपर दे दूँगी, ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। क्योंकि फिटकरी एक ऐसी चीज़ है जो हमारी स्किन में बहुत ज़्यादा, मतलब कि स्किन और हमारी ओवरऑल बॉडी में भी ये बहुत अच्छा वर्क करती है। अब मैंने अपने फेस को पैक को अपने अप्लाई करके मैंने इसको टेन टू फिफ्टीन मिनट्स रखा है। ये देखिए बिल्कुल ड्राई हो गया, क्योंकि इसमें मसूर की दाल है तो आपने इसको रगड़ते हुए थोड़ा सा इसको निकालना है। तो आप बिल्कुल, आपका फेस बिल्कुल देखिए बिल्कुल क्लीन हो चुका है। अगर आपके पास मसूर दाल नहीं है तो आप उसको ऐड मत कीजिए, कोई ज़रूरी नहीं है।
ठीक है, जो जो इंग्रेडिएंट है, अकेला बेसन भी आप इसमें डाल सकते हैं। और उसके बाद आप इसमें कोकोनट ऑयल ले सकते हैं, नहीं तो कोई भी सीरम ज़रूर अप्लाई कीजिए, क्योंकि फिटकरी है उसमें एंटी, उसमें एस्ट्रिंजेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं, वो आपके फेस को एकदम से ड्राई कर देता है। तो आपके पास अगर कोई सीरम है तो सीरम अप्लाई कीजिए, नहीं तो कोकोनट ऑयल भी आप अप्लाई कर सकते हैं अपने फेस पे और अच्छे से मसाज कीजिए। मैं ज़्यादातर फेशियल या कोई भी फेस पैक अप्लाई करती हूँ तो मैं नाइट में ही ज़्यादातर उसको प्रेफर करती हूँ। तो आपने धीरे धीरे उसको मसाज करके आप अपनी नाइट क्रीम अप्लाई कर, कर सकते हैं। अगर नहीं भी है नाइट क्रीम अप्लाई करना चाहते, कोई नीड नहीं है, ठीक है। आपने इसको अच्छी तरह से मसाज करते हुए इसको अच्छी तरह से अपने फेस, अपने स्किन में इसको एब्जॉर्ब करवाना है। ये देखिए, बिल्कुल आपकी जो स्किन है नॉर्मल हो जाएगी।
तो गाइज आपने मेरे सारे स्टेप्स देख लिए कि हमने उसको कैसे कैसे यूज़ करना है। अगर आपके पास कोई एक आधी चीज़ नहीं भी अवेलेबल तो आप उससे भी कर सकते हैं, लेकिन कर्ड के अपने ही बेनिफिट्स होते हैं, क्योंकि कर्ड एक ऐसी चीज़ है जो हर घर में अवेलेबल होती है, ठीक है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आप खुद ही अपने फेस पे उसको ग्लो देखेंगे। और अपना फेस आपको जब आप क्लींजिंग ही करेंगे ना, आफ्टर क्लींजिंग ही आपको अपना फेस जो है वो इतना सॉफ्ट और इतना प्लम्पी फील होना शुरू हो जाएगा। तो आप इस Curd facial को ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपने घर पर। और अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो, अच्छी लगे, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और फ्रेंड्स एंड फैमिलीज में शेयर कीजिएगा। Thank you, thank you so much.